संसकारधानी में श्री किष्ण जनमाश्टमी की धूम है नगर के मंदिरों में भगवान श्री किष्ण की अनुपम जहाकिया सजाई गई है जिनमें ब्रिज बिंदावन की काना, मुरली मनोहर, माखंचोर, यशोदा के लाल, रासरसयय, कोपी कृष्ण और दृपदी की सखा एवं पांड़वों के तारिना, विविध रूपों में नजर आ रही है पूरी संसकारधानी कृष्ण में नजर आ रही है संसकारधानी में श्री किष्ण जनमाश्टमी की धूम है शेहर की श्री कृष्ण मंदिरों में भगवान की मनमूहक जाकियों को सजाय गया है। जाकियों में भगवान युगेश्वर की मानव लीला की जलक दिखाई दे रही है जो आकर्षन का केंद्र बनी हुई है। जन्माष्टमी का परव श्री कृष्ण के लोग नायक, संघर, श्रील, पुरशार्थी, कर्मयोगी वा युगांतर होने के महत्व को प्रतिपादित करता है। श्री कृष्ण की विराटता, अनन्ता और सर्वकालिक प्रसांगिकता ही श्री कृष्ण तत्व के प्रति आस्तीमित आकर्षन का कारण है। उन जैसा कोई प्रेमी नहीं, कोई सखा नहीं, कोई भाई नहीं, कोई युद्धा नहीं, कोई दाशनिक नहीं, वे हर रूप में चमतकार करते हैं। संतों का कहना है कि कृष्ण तत्व को जगत गुरू के स्वरूप को आत्मसात कर, यदि हम अपने और अपने समाज के प्रबंधन के सूत्र को समझ सकें, तो ही जन्माश्टिमी के इस पावन पर्व को उत्सव के रूप में बनाने की सार्थकता है। नंद के आनंद भयो जैकनहिया लाकी, गुंच से संसकार धानी पूँच रही है। और पूजन के लिए श्रधालू का ताता लगा हुआ है। पूजन सामगरी जूले और सजावट की वस्तों से बाजार सच गए है। शधालू में जन्माश्टिमी पर्व का उत्सा देखते ही बन रहा है। और निया आदेखते ही है। और निया आदेखते ही है। और निया आदेखते है। और निया आदेखते हैं।